दो हजार इकिस में कॉटन ने सोने जासी तेजी दिखाई है किसानों और वैपारियों के लिए कॉटन सफेज सोना बनकर निखरी है जनवरी 2021 से अब तक कॉटन ने साथ फीजदी की तेजी दिखाई है वही इंटरनेशनल मांकिट में भी कॉटन के दाम एक डॉलर के उपर देखे गई है इस बार कॉटन का उतपादन कम ही रहने का अनुमान है इस साल कॉटन की फसल पिंक बॉल वर्म कीट से खराब और मौसम के चलते बड़े पैमाने पर खराब हुई है टेक्स्टाइल इंडस्ट्री पिछले डेर साल से कोरोना के चलते काफी प्रभावित हुई है वही अब लॉकडाम खत्म होने के बाद टेक्स्टाइल इंडस्ट्री से कोर्टन की अच्छी डिमांड निकली है जिसका असर कोर्टन की कीमतों में तेजी के तौर पर साफ देखा जा सकता है वही बाजार के जानकार, केडिय अडवाइजरी के डिरेक्टर अजे केडिय के मुताविक, वैश्विक बाजार में भी कोटन की सप्लाई में कमी देखी जा रही है जो की अगले 6 महीनों तक जारी रहा सकती है Cotton की कीमतें उची होने पर demand Cotton से policyster पर shift हो जाती है लेकिन इस बार crude की तेजी के चलते पॉलिस्टर भी महङा है वही manual fiber की कीमतों में भी तेज होने के चलते Cotton को support मिल रहा है बीच बीच में Cotton में थोड़ी हल्की गिरावट भी देखने को मिली है लेकिन आगे cotton की कीमतों में तेजी जारी रह सकती है अजे केडिया के मुताबिक फरवरी 2022 से मार्च 2022 तक घरेलू स्थर पर cotton वायदा में 38,000 तक के स्थर देखने को मिल सकते हैं और ICE cotton में 1.40 सेंट का भाव देखने को मिल सकता है सप्लाई की चिंता और डिमांड तेज रहने से कीमतों में तेजी आईगी विरूर्पोर्ट, मार्केट टाइम्स, टीवी